नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आयुष storyaajabhi परिवार में आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ। आज की जो कहानी है वो कहानी Hyderabad से है। Hyderabad का एक क्षेत्र है फिल्म नगरी और इस फिल्म नगरी क्षेत्र में ही एक कॉलोनी बनी हुई है जहां कुछ फ्लैट बने हुए। वहां पर एक पति पत्नी रहा करते थे और उनके कोई बच्चे नहीं। वहीं जो पत्नी थी वो एक कारपोरेट हॉस्पिटल में डाइटिशियन के रूप में काम करती और उनका जो पति था वो एक कारोबारी था। वो मवेशियों का कारोबार किया करता था और वो मवेशियों के पालन पोषण उनके कारोबार पर वीडियो बनाता था और उन्हें प्रसारित करता था और उसी से उसको अपना बिजनेस मिलता था। ये जो आज की कहानी है ये 29 नवंबर 2023। इस जोड़े में जो महिला होती हैं उनका नाम होता है सैदा फातिमा। एक रोज सैदा अचानक अपने घर से गायब हो जाती। अब सैदा के घर से अचानक गायब होने के दौरान जो उनके मायके के लोग होते हैं, घर के लोग होते हैं, वो उनसे संपर्क करने की कोशिश करते, उन्हें लगातार फोन करते हैं, लेकिन उनका फोन लगातार स्विच ऑफ मिलता है। जब उनका फोन नहीं उठता है तो उनके मायके के लोग यानी घर के लोग फोन न उठने से बहुत परेशान हो जाते हैं। अब वो सैदा का फोन न उठने से परेशान होकर उसके पति से बात करने की कोशिश करते, जिसका नाम सैयद कादरी होता है। और इत्तेफाक से जब वो उसके पति सैयद कादरी को फोन मिलाते हैं तो सैयद कादरी का जो फोन नंबर यानी मोबाइल नंबर है वो भी स्विच ऑफ बता रहा। तो इस तरह से लाख कोशिश करने के बावजूद सायदा के मायके वालों की ना तो अपनी बेटी से बात हो पा रही थी और ना ही अपने दामाद। घर वाले पहले कुछ घंटों तक इंतजार करते हैं, सोचते हैं कि हो सकता है कि कहीं दोनों पति पत्नी व्यस्त होंगे, जब वो फ्री हो जाएंगे तो फोन स्विच ऑन करेंगे, तब बात होगी। लेकिन घर वालों का इंतजार लंबा होता जा रहा था और उस लंबे इंतजार के बाद उनकी अपनी बेटी दामाद से कोई बात नहीं हो पा रही। वो लगातार अपने बेटी दामाद से संपर्क करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनको कामयाबी नहीं मिली। थक हार कर वो लोग अब पुलिस के पास मदद मांगने के लिए जाते और सायदा के घर वाले, मायके वाले यानी पुलिस के पास मदद मांगने के साथ ही अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट भी दर्ज करवाते हैं। बल्कि पुलिस से ये भी कहते हैं कि उनकी बेटी जो गुमशुदा हुई है उसके पीछे उन्हें इस बात का यकीन है कि उनके दामाद का हाथ हो सकता है, क्योंकि उनका दामाद सैयद कादरी अक्सर उनकी बेटी को परेशान करता था, प्रताड़ित किया करता था, क्योंकि उनकी बेटी शादी के कई साल गुजरने के बाद भी उसे कोई बच्चा नहीं हो रहा था और बच्चा नहीं होने की वजह से सैयद कादरी अक्सर अपनी पत्नी सईदा को परेशान किया करता था, क्योंकि उनकी बेटी शादी के कई साल गुजरने के बावजूद उसे कोई बच्चा नहीं दे पा रही थी और बच्चा नहीं होने की वजह से सैयद कादरी अक्सर अपनी पत्नी सईदा को परेशान किया करता था, उसे टॉर्चर किया करता था। और ये बात जब पुलिस वालों ने सुनी तो पुलिस को भी ये यकीन होने लगा कि हो सकता है कि सैयद कादरी इस घटना में शामिल हो और जिस तरह से इस घटना के बाद उसका फोन लगातार स्विच ऑफ आ रहा है, उससे पुलिस को भी अब यकीन होने लगा था कि शायद सैयद कादरी ने अपनी पत्नी सईदा को कोई नुकसान पहुंचाया होगा और उसके बाद अपना फोन बंद कर वो फरार हो गया और फरार होने के लिए ही उसने शायद अपना फोन भी स्विच ऑफ कर लिया है। तो पुलिस अभी इस मामले की जांच कर ही रही और इसी थ्योरी के इर्द गिर्द पूरी कहानी को समझने की कोशिश कर रही कि जहां सईदा काम करती थी, जिस हॉस्पिटल में वो डाइटिशियन का काम करती थी, वहां पर भी पुलिस की एक टीम जाती है, लेकिन वहां से भी सईदा के बारे में पुलिस को कोई ज्यादा जानकारी नहीं मिलती। पुलिस को सईदा के पति सैयद कादरी के बारे में अब जानकारी जुटाना थी। पुलिस उसकी जानकारी आसपास के क्षेत्र में जाती है, पूछताछ करती है, जानकारी जुटाती है, लेकिन दोनों पति पत्नी के बारे में कोई जानकारी पुलिस को नहीं मिलती है। लेकिन बात तो तब आगे बढ़ती जब सईदा का कुछ पता चलता या फिर उसके पति कादरी का कुछ पता चलता। कई रोज इस तरह गुजर जाते, लेकिन पुलिस को इन दोनों के संबंध में कोई जानकारी नहीं प्राप्त होती और ना ही इनका फोन स्विच ऑन होता है। अब थक हार कर पुलिस ने इन दोनों पति पत्नी के मोबाइल फोन की कॉल डिटेल यानी सीडीआर निकलवाई और उसको खंगालना शुरू किया। साथ ही पुलिस ने फिल्म नगर इलाके में जहां इनके फ्लैट बने हुए हैं, उन फ्लैट के आसपास जो सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे, उन कैमरों को भी पुलिस ने खंगालना शुरू कर दिया। सीडीआर की जांच में कॉल डिटेल में पुलिस को कई ऐसे संदिग्ध नंबरों का पता चला कि जिन नंबरों से कादरी की या सईदा की बातचीत होती थी। इनमें से कुछ नंबर तो ऐसे थे जिनके बारे में स्पष्ट था कि ये नंबर किसके हैं, इनसे इनका क्या रिश्ता है, क्या ताल्लुकात हैं, लेकिन कुछ नंबर ऐसे थे जिनके बारे में पुलिस को भी जानकारी नहीं मिल पा रही कि ये आखिर कौन से लोग हैं जिनसे इनकी बातचीत होती है। तो एक तरफ पुलिस मोबाइल फोन की कॉल डिटेल के जरिए इस मामले का पता लगाने की कोशिश कर रही थी और दूसरी तरफ सीसीटीवी फुटेज निकालकर उसको भी जांच कर रही। इसी दौरान पुलिस को इस पूरे मामले से जुड़ी एक जानकारी प्राप्त होती है। पुलिस ने देखा कि सीसीटीवी फुटेज में 29 नवंबर की बात है, जिस रोज ये दोनों गायब हुए थे। पुलिस ने देखा कि उस रोज उनके घर के आसपास तीन लोग संदिग्ध तरीके से घूम फिर रहे हैं, यानी आते जाते हुए उनके घर के आसपास पुलिस को नजर आए। पुलिस ने इन सीसीटीवी फुटेज को रिकवर करने के बाद जिस लोकलिटी में ये रहते थे वहां आसपास के लोगों को ये तस्वीरें दिखाना शुरू और पूछताछ की कि ये कौन लोग, क्या आपकी कॉलोनी में लगातार आते जाते हैं, क्या पहले इससे आपने इन्हें यहाँ पर देखा है और किसी के ऐसा तो नहीं कि ये लोग नाते रिश्तेदार हैं। लेकिन पुलिस की ये कोशिशें पूरी तरह से खाली चली जाती, क्योंकि जिन लोगों से भी पूछताछ की गई थी सारे लोग ये बता रहे थे कि नहीं, इन लोगों को वो लोग नहीं जानते, मतलब आस पड़ोस के रहने वाले लोगों ने कभी उनको देखा नहीं था। और पुलिस लगातार कोशिश करती है और पुलिस की ये कोशिश खाली नहीं जाती, क्योंकि इन लोगों का सैदा के साथ साथ उनके पति सैयद कादरी की गुमशुदगी या फिर इन दोनों के गायब होने में कोई ना कोई भूमिका या कोई इनका रोल जरूर हो सकता था। तो अब पुलिस ने सारा फोकस जो था इन तीन लोगों की पहचान करने पर ही लगा दिया। इसके बाद पुलिस ने अपने मुखबिरों को आसपास पूछताछ में लगा दिया, साथ ही इन संदिग्धों की फोटो अन्य थानों में भी सर्कुलेट करवाई, जो तीन संदिग्ध व्यक्ति की रिकवरी सीसीटीवी फुटेज से की गई। अब पुलिस को इनके बारे में पता चला कि जब पुलिस ने जानकारी जुटाई कि इन तीनों में से एक आदमी की पहचान उजागर हो चुकी और पुलिस को एक आदमी के संबंध में सूचनाएं मिलना शुरू हो चुकी और जिस आदमी की पुलिस ने पहचान की उसका नाम था मोहम्मद सलमान। मोहम्मद सलमान जो है वो पहले भी छोटे-मोटे आपराधिक घटनाओं में लिप्त रहा था और धीरे-धीरे इस स्टोरी की भी जो जांच की कहानी है वो सलमान के साथ आगे की ओर बढ़ रही, क्योंकि एक तो संदिग्ध लोगों का दिखना, संदिग्ध लोगों में से एक की पहचान होना और जिसकी पहचान हुई है उसका आपराधिक गतिविधियों में शामिल पाया जाना, ये सारी बातें इशारा कर रही थी, पुलिस को हिंट दे रही थी कि शायद इन पति पत्नी की गुमशुदगी में इन लोगों का कहीं ना कहीं अहम रोल हो सकता। तो मोहम्मद सलमान के बारे में जब पुलिस को पता चला तो मोहम्मद सलमान तक पुलिस पहुंच गई, उसे गिरफ्तार किया और शुरुआती पूछताछ के लिए थाने उठाकर लाया। उसने इस घटना से खुद को अनजान बताया, लेकिन जब पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के वो पार्ट उसको दिखाए और ये कंफर्म किया और कहा कि तुम्हारा ये फुटेज है, देख सकते हो, उसके घर के आसपास आखिर तुम क्यों घूम रहे थे। जब उसने उन फुटेज को देखा तो उसने आखिर पुलिस के सामने सच कबूल दिया, क्योंकि सच कबूलने के अलावा उसके पास कहीं कोई चारा नहीं बचा। फिर उसने एक ऐसी कहानी सुनाई कि वो कहानी दिल को दहलाने वाली थी। उसने बताया कि उसने अपने दो साथियों अजगर शेख और मोहम्मद हुसैन जो मुंबई में रहते हैं, उन दोनों के साथ मिलकर सिर्फ सैयद कादरी ही नहीं बल्कि उनकी पत्नी सैदा मिराज फातिमा का भी कत्ल किया है। यानी ये वो लोग हैं जो सैयद सैदा और सैयद कादरी के घर के आसपास देखे गए। इन लोगों ने 29 नवंबर को ही पति पत्नी दोनों का कत्ल कर दिया। लेकिन आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, उनकी उन लोगों से क्या दुश्मनी, कैसे कत्ल किया, ये सारे सवाल अभी पुलिस के सामने यक्ष प्रश्न बनकर खड़े हुए थे और पुलिस को इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढना था। पुलिस ने अपनी तफ्तीश को आगे बढ़ाया, एक दिन और बिताया। एक टीम मोहम्मद सलमान से पूछताछ कर रही थी और दूसरी तरफ एक टीम अजगर शेख और मोहम्मद हुसैन को गिरफ्तार करने के काम में लगा दी गई। मोहम्मद सलमान से पता चला कि आरोपी असगर शेख और उसका साथी मोहम्मद हुसैन मुंबई में रहते हैं और फिल्म नगर के एसएचओ एमजीएस रामाकृष्णन ने अपनी एक टीम को मुंबई रवाना कर मुंबई से इन दोनों को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया। फिर इसके बाद तीनों लोग पुलिस की हिरासत में एकत्र किए गए और जब तीनों गिरफ्त में आ गए फिर इन तीनों से पुलिस ने इंट्रोगेशन करना शुरू कर क्रॉस इंट्रोगेशन भी हुआ जिससे कोई आदमी झूठ ना बोल सके और अगर कोई झूठ बोले तो उसकी पोल खुल जाए। और जो ये पूरी कहानी निकलकर सामने आई पुलिस की पूछताछ में वह कुछ इस तरह से कि मुंबई के रहने वाले असगर की शादी Hyderabad की एक महिला से हुई और वो 10 साल पहले शहर में आकर रहे। Hyderabad में रहने के दौरान ही वहां पर असगर यूट्यूब के लिए वीडियो बनाया करता था, उन्हें देखा करता था और मवेशियों के पालन पोषण और उनके कारोबार पर वीडियो बनाता था। असगर को उसके वीडियो अच्छे लगे और उसने कादरी से मिलने का प्लान बनाया। वैसे देखा जाए तो असगर मुंबई में रहता था, लेकिन चूंकि उसकी पत्नी का मायका Hyderabad में होने की वजह से उसका Hyderabad आना जाना लगा रहता था। जब असगर कादरी से मिला तो कादरी का कारोबार देखकर असगर ने कादरी के मवेशी कारोबार में पैसा लगाने में दिलचस्पी दिखाना शुरू कर। तो कादरी ने कहा ठीक है, 20 लाख रुपए इन्वेस्ट करो, 4 साल में तुम्हें अच्छा प्रॉफिट होगा। अब असगर ने कादरी को 20 लाख रुपए तो दे दिए, लेकिन सईद कादरी ने ये रुपए लेने के बाद असगर शेख को इसका ना तो कोई हिसाब किताब दिया, ना ही उस इन्वेस्टमेंट के बदले में उसे कोई फायदा पहुंचाया और ना ही उसका इन्वेस्टमेंट जो उसने किया था उसकी मूल रकम यानी मूलधन कह सकते हैं वो वापस। उल्टा जब जब असगर शेख ने कादरी से अपने रुपए वापस मांगे तो कादरी झूठ बोलता रहा, लगातार टालता रहा। एक तरह से अगर देखा जाए तो उसके 20 लाख रुपए वो हड़प चुका था या हड़पने की नीयत बना चुका था। अब इस बात का एहसास असगर शेख को हुआ तो उसने अपने एक साथी मोहम्मद हुसैन को अपने साथ लिया और कहा कि कादरी से पैसे निकलवाने हैं, प्यार से माने तो ठीक है दे दे, नहीं तो जोर जबरदस्ती करके ही पैसे मिलेंगे। असगर शेख और मोहम्मद हुसैन प्लानिंग के अनुसार दोनों मुंबई से Hyderabad आए। Hyderabad में उन्होंने मोहम्मद सलमान से संपर्क किया। आपको पहले ही मैं बता चुका हूं कि मोहम्मद सलमान का क्रिमिनल रिकॉर्ड था। तो फिर इन तीनों ने एक रोज सैयद कादरी के घर पर धावा बोला 29 नवंबर की तारीख को। और जैसा मैंने आपको पूर्व में बताया कि पति पत्नी दोनों कामकाजी थे, पति का कारोबार था और पत्नी कारपोरेट हॉस्पिटल में काम करती थी। जब सैयद के घर पर इन्होंने धावा बोला तो उसकी पत्नी सईदा घर में नहीं, कादरी घर में अकेला था। इन तीनों से दोनों की उसकी पहली मुलाकात थी, खासकर असगर शेख से मुलाकात। तो कादरी ने दरवाजा खोल दिया, बातचीत होने लगी। इन तीनों ने पहले उससे कहा, भैया जो रुपए 20 लाख तुमने लिए थे वो वापस कर, तुमने कोई उनका प्रॉफिट वगैरह तो दिया नहीं। लेकिन कादरी रुपए देने के मामले में टाल मटोल बता रहा, बताने लगा, मना कर रहा था। और उसका टाल मटोल भरा रवैया देख ये तीनों हैरान और उसके इस रवैये को देखकर असगर शेख, मोहम्मद हुसैन और सलमान को गुस्सा आ गया। फिर तीनों ने मिलकर वहीं पर कादरी के घर में उसकी गला घोंटकर हत्या कर और फिर उसकी लाश को बड़ी ही खामोशी से उसके घर के पास एक टैंक बना हुआ था, उस टैंक में उन्होंने उस लाश को डाल और उसके ऊपर से ढक्कन लगा दिया। अब एक कत्ल हो चुका था और दूसरी तरफ अपने पति के कत्ल की घटना से उसकी पत्नी सईदा फातिमा बिल्कुल अनजान थी, लेकिन इन लोगों को ये उम्मीद थी कि चलो पति से अगर रकम नहीं मिल पाई है तो उसकी पत्नी से रकम के लिए बातचीत की जाए, हो सकता है कि पत्नी वो रुपए दे दे तो भी हमारा काम पूरा हो जाएगा। अब पति पत्नी के बारे में ये रोज चूंकि पहले से ही रेकी कर चुके थे, सारी जानकारियां इकट्ठा कर चुके थे, तो इन्होंने कादरी का जब कत्ल किया था तो उसी वक्त इन्होंने फ्लैट की एक चाबी उसमें से चुरा ली थी और उन्होंने कादरी की चाबी का इस्तेमाल करके उसके घर में प्रवेश किया और उसकी पत्नी फातिमा का इंतजार करने लगे। इसके बाद जब सईदा हॉस्पिटल से ड्यूटी पूरी करने के बाद जब अपने घर लौटी तो एक अकेली महिला और ये तीन लोग घर के अंदर मिले। सईदा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि बंद घर में आखिर ये तीन लोग कैसे घुसे हैं, ये तीन लोग कौन हैं और ये मेरे घर में किस तरह से घुस आए। उसका पति भी कहीं नजर नहीं आ रहा था। इन तीनों ने अब सईदा को पकड़ा और उससे कहा कि तुम्हारे पति ने हमसे 20 लाख रुपए लिए थे जो हड़प गया है, दे नहीं रहा है, तुम मेरे पैसे लौटाओ। तो सईदा ने कहा कि मुझे इसके बारे में कतई कोई जानकारी नहीं है और ना ही मेरे पास इतने पैसे हैं। सईदा के पास चूंकि इतने पैसे थे नहीं और उसे ये भी नहीं पता था कि इसका अंजाम क्या हो सकता है। अब ऐसे में कुल मिलाकर पैसों की बात पर उसने भी हाथ खड़े कर दिए थे, मना कर दिया। जब बीवी ने भी मना कर दिया तो इन तीनों ने मिलकर फिर सईदा का भी कत्ल कर दिया, गला घोंट कर उसकी हत्या कर दी। सईदा का गला घोंट कर हत्या करने के बाद उन्होंने उसकी लाश को उसी के घर में, उसी के बेडरूम में बेड बॉक्स के अंदर डाल दिया, छुपा दिया और फिर फ्लैट को बाहर से ताला लगाकर ये तीनों मौके से फरार हो गए। एक एक कर कई दिन गुजर गए। सैयद कादरी की लाश तो खैर टैंक के अंदर पड़ी सड़ रही, किसी को उसके बारे में पता भी नहीं था, कोई जानकारी भी नहीं। वो तो काफी जब और देर होती है और उस लाश की बदबू से लोग ज्यादा परेशान होते, तब ये राज जो देर सवेर खुलता। लेकिन इसी बीच जब सईदा का भी कत्ल हो चुका और उसकी लाश भी इन्होंने घर के अंदर ही बंद कर कर छोड़ दी थी, तो इसके बारे में आसपास के लोगों को जानकारी नहीं मिल पाई। लेकिन जब सईदा के घर वाले उसे ढूंढ रहे थे, उसका कोई पता नहीं चल रहा था, उसका फोन स्विच ऑफ बराबर आ रहा था। जब सईदा के घर वालों को उसे ढूंढने के लिए पुलिस से संपर्क करना पड़ा और उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई, तो पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए जांच शुरू की, मोबाइल फोन की कॉल डिटेल निकलवाई और सीसीटीवी फुटेज की जांच में तीन संदिग्ध लोगों की पहचान, जिनमें से एक मोहम्मद सलमान को गिरफ्तार कर लिया गया। पूछताछ में सलमान ने स्वीकार किया कि उसने और उसके साथियों ने सईदा और कादरी की हत्या की। सलमान ने यह भी पुलिस को बताया कि उसने और उसके साथियों ने कादरी की हत्या उसी दिन की थी जब सईदा गायब हुई थी। कादरी के घर में घुसकर उन्होंने कादरी का गला घोंट दिया था और उसकी लाश को एक टैंक के अंदर छिपा दिया। कादरी की हत्या करने के बाद उन्होंने कादरी फ्लैट की चाबी चुराई और सईदा के लौटने का इंतजार करने। जब सईदा हॉस्पिटल से वापस घर लौटी तो उन्होंने उसे भी पकड़ लिया और पैसे की मांग की। सईदा ने पैसे देने से इनकार किया तो उन्होंने उसका भी गला घोंट उसकी हत्या कर दी और उसकी लाश को एक बेड बॉक्स के अंदर छिपा दिया। पुलिस ने आगे की जांच में अजगर शेख और मोहम्मद हुसैन को गिरफ्तार किया। उसकी क्रॉस इंट्रोगेशन के दौरान तीनों आरोपियों ने अपने जुर्म की पूरी कहानी स्वीकार कर ली। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया और मामले को कोर्ट में पेश किया। इस प्रकार 20 लाख के निवेश की वजह से एक डबल मर्डर, जिसमें पत्नी और पति की जान चली गई। हत्या के इस जघन्य अपराध को अंजाम देने वाले तीनों आरोपी हालांकि अब जेल में हैं और वो कुल मिलाकर 20 लाख रुपए ना चुका पाने की कीमत उस आदमी को न सिर्फ जान देकर बल्कि अपनी पत्नी की भी जान गंवाकर चुकानी पड़ी। यानी 20 लाख के लिए डबल मर्डर हो गया। जांच पूरी होने के बाद अदालत ने सईदा और कादरी की हत्या के दोषियों मोहम्मद सलमान, अजगर शेख और मोहम्मद हुसैन को न्यायालय में पेश कर दिया। अदालत ने इस जघन्य अपराध के लिए तीनों को उम्र कैद की सजा सुनाई। सईदा की हत्या वास्तव में एक बहुत ही दुखद और बेवजह की गई घटना। कादरी ने धोखाधड़ी की और उसके बाद पैसे की मांगने की स्थिति को इतना गंभीर बना दिया कि सईदा को भी इसका शिकार होना पड़ा। सईदा की हत्या ने साबित कर दिया कि गलतफहमियां और अपमान कितनी गंभीर समस्याएं पैदा कर। असगर शेख और उसके साथियों का गुस्सा और उनकी हिंसा की प्रवृत्ति ने एक छोटी सी आर्थिक समस्या को इतना बड़ा बनाकर खड़ा कर दिया कि उसका अंत हत्या से हुआ। पैसों की वजह से हुई यह घटना यह दिखाती है कि कैसे आर्थिक विवादों को सही तरीके से सुलझाना चाहिए। अपराधियों ने सईदा के जीवन की कोई कद्र नहीं की और उसकी हत्या कर दी। ये भी दर्शाता है कि कितनी खतरनाक योजनाएं और बदमाश न केवल अपराधियों की आत्मा को भी धूमिल कर देती है, बल्कि निर्दोष लोगों की जान भी ले सकती। इस प्रकार की घटनाएं हमें ये सिखाती हैं कि जीवन की सुरक्षा, पारदर्शिता और समझदारी से समस्याओं का समाधान करके सबसे अच्छा तरीका अपनाया जाना चाहिए और बिना वजह से किसी की जान लेना पूरी तरह से अनिंदनीय और अनुचित कदम। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो कृपया कमेंट में हमें अपनी राय बताएं। आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए महत्वपूर्ण है, उसे साझा करें और अगली बार आप किस तरह की कहानी सुनना चाहें ये भी बताएं। साथ ही मिलते हैं कल अगली नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।